क्रेमंती नरोत्तम विश्वाने कैबिनेट ब्रीफिंग शिवराज कैबिनेट का फैसला, किसान और शात्रों को लेकर बड़ा फैसला जिबनी में सिचाई परियोजना के लिए 29.37 करोड की मंजूरी चंदेरी में सूक्ष्म सिचाई परियोजना के लिए 558.05 करोड की मंजू वत्ता मद्प्रदेश के लिए पद में संशोधन किया लोक परिसंपती के बाद के तहट जूनी इंदौर की जमीन को पंच करोड से 40 लाग की कीमत पर देनी की सहमती बनी है आज बिधान सवा के संविती कक्ष में मानी मुख्यमंतरी सिवराज सिंगी चोहांजी की अध्यक्षता में संपन्न हुई जिसमें अनेक महत्यकूर्ण नेड़ने लिए गए आज का दिन किसानों को और विद्यार्तियों को समर्पित सा रहा आज जो बिजना हर्राई माइक्रो एरिकेशन सिवरी जिले में है जिसे बिजना पिकप बियर के नाम से जाना जाता है इसकी प्रसास की सुकरती भी कैबनेट के द्वारा तरदान की गई 29 दथमलब 37 करोड की सेमती कैबनेट में दिये जिसमें 2600 हेक्टर छेतर में सिचाई होगी जो हमारा लोग परिशंपत्ती विभाग है उसके बारे में भी जैसे जूनी इंदोर का है यहां की भूमी को 5 करोड 47 लाक में जो की रिजव परायश से साड़े 4.30 गुना हैं की सेमती दी है यह 100 प्रश्चत रासी जमा कराने के बाद इसकी रजिस्ति की जाई है इसी तरह से महीदपुर बश्डिपो उज्येन इसकी भूमी को भी आज 6 करोड 29 लाक में की सेमती दी गई है जो की जो लागत थी जो तै की थी रासी उससे 1.01 गुना अधिक है यह भी सो प्रश्चत रासी जमा होने के बाद रजिस्ति की जाएगी चंदेरी जो असोक नगर जिले में है वहाँ पर सूक्ष्म सिचाई परियोजना की पुनरीक्षित प्रसाज की स्विक्रति आज की अबनेट के द्वारा दी गई है इसमें 558.05 करो सिचाई छेत्र इसकी लागत है और सिचाई छेत्र जो है वो 28.000 हेक्टर है असोक नगर जिले के चंदेरी मुगावली पिप्रई तैसील में 28.000 हेक्टर में सिचाई का लाव किसान भाईयों को मिलेगा देखिए अब क्या बचा है उन पर जासुसी को मोदी जी की जीत भारती अंता पार्टी की जीत जिस तरह से पूर्वुत्तर में होई है और कांग्रेस का जैसा सूपड़ा साफ हुआ है एक बार माननी हमें साजी न कहा था न कि दूर्वीन से ढूड़ते रह जाओगे कबोबेस उसी दिसा में बढ़ रही है माननी मोदी जी ने बताया है कि भारत की एक्ता कैसे होती है भारत जोडों का नाटक और उसके आरही परिणाम आप तत्रपुरा में और कुर्वोत्तर के राज्यों में देख सकते